आपकी पढ़ाई की, आपकी पढ़ाई चलती रहे बहतर, मैं तो कहूंगा बस अपने माता पिता के सपनों के लिए, बस आपको एक दिन के लिए पढ़ना है, दिहान रखना जिस पेपर की तैयारी कर रहे हो ना, जिस में फॉर्म भर रहे हो, उसका एक दिन रिजल्ट भी आ गया और अगर पड़ोसी के बच्चे के जो पिताजी है, वो तुम्हारे पिताजी से पूछते हैं, मेरे लाला का सलेक्शन हो गया, तुम्हारे लाला का हुआ की नहीं हुआ। कि उस टाइम पर अगर तुम चाहते हो कि उस टाइम पर तुम्हारे पिता की नजरे जुकी रहे और वो कहें कि मेरे लाला का सेलेक्शन नहीं हुआ तो बेसक मत पढ़ना लेकिन अगर तुम चाहते हो कि उस टाइम पर उनके अबाज हो अगर तूने सेर पाला है तो मैंने भी सेर पाला है अगर तेरा सेर सेर है तो मेरा सेर सवा सेर है उस दिन के लिए आपको पढ़ना पढ़ेगा मैं कहूंगा मैं कहूंगा कितनी भी मुश्किले आ जाए ऐसा कोई व्यक्ती नहीं जिसकी जिंदगी में मुस्किले नहीं मुस्किले सब की जिंदगी में आता है दुनिया बिखरेगी तो बिखरेगी हम तो इन मुस्किलों में निकरेंगे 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 और मैं यही कहूंगा मैं यही कहूंगा एक चीज सोचो जिस दिन जिस दिन आप अपनी तनखा के पहले सबसे पहली तनखा से अपनी माता के लिए एक साड़ी लाकर दोगे अपने पिता के लिए अपने पिता के लिए एक सूट लाकर दोगे और जिस टाइम वो उसे पहन के गाउ में चल रहे होंगे और भाई साब जब कोई उनसे पूछ रहा होगा कि ये तो बड़ा प्याराए कहां से आया है मेरा बेटे का सेलेक्शन होगा मेरी मा कस जितनी भी माँ वो कहेंगी जितनी बेटियों का है मेरी बेटी का सेलेक्शन हुआ है मैं कहूंगा आप लोगों को इस दिन के लिए पढ़ना पड़ेगा प्यारे दोस्तों जब कभी मोटिवेशन की बात आ जाए रसोई में जाकर एक महिला को देखना उसे मा कहते हैं मा का है कोई भी मोसम हो घर में सब से पहले उठती है सब के बाद में सोती है बोलो हाई या ना क्यों कहते हैं दिल के टुकड़े करने वाला वो कहते हैं ना कि हर एक बच्चा सभी मा ये कहते हैं मेरा तो चांद का सा बच्चा है वो कहते हैं दिल के टुकड़े करने वाला दिल का टुकड़ा लगता है नालायक बेटा भी मा को राजा बेटा लगता है और मा की ममता जैसा निर्मल मा की ममता जैसा निर्मल कोई दरपण क्या होगा जिसको धूल सना बच्चा भी चंदा जैसा लगता है और प्यारे दोस्तों ध्यान रखने हैं इस बात को बाप से मेरे चलाना जाता फिर भी काम को जाता है और मेरा घर्चा भिजवाने को रोज कमा कर लाता है घर वो छट की टपक रही है जिसके नीचे सोते हैं जब जब बाहर हुआ मेरिट से मुझसे ज़्यादा रोते हैं मुझसे ज़्यादा रोते हैं माना चलती कटिन परिच्छा पर मेहनत मेरा हतियार है गुरुओं से हम लेकर सिख्छा और अरजुन रण को तयार है सब्र का मैया बांध न तूटे गला किस्मत का घोटूंगा सब्र का मैया बांध न तूटे गला किस्मत का घोटूंगा बस चंद महीने बाकी हैं मैं लेके वरदी लोटूंगा प्यारे दोस्तों बस इसी उम्मीद से आप लोगों को समझकर चलना है तो एक वादा आप लोगों को करना है बस कहेंगे कहेंगे कि मा की उमीद पिता की चाहा लंबी हो गई है नौकरी की रहा वादा है आज से अपनों की खातिर, अपने सपनों की खातिर, अपने सपनों की खातिर, माता के सपनों की खातिर वादा है आज से मैं खुद से भी लड़ूँगा, वादा है आज से खुब पढ़ूँगा मैं, मैं खुब पढ़ूँगा मैं तो मुझे उम्मीद है आप सभी लोग बहुत बहतरीन तरहीगे से चलोगे